पूर्व ब्लोक प्रमुक बने रहे और पार्टी की बहावाई करते रहे लेकिन आज पार्टी की गलत नीतियों को देखते हुए पूर्व ब्लोग प्रमुक हजबान ने भारती जनता पार्टी को जोर का जटका तेकर त्याक कर दिया और रास्टी लोगदल पार्टी में एंट्री कर दी साथी साथ उनके बोटर और सपोर्टर भी उनके साथ में रास्टी लोगदल पार्टी में पहुंच गए जिससे साफ तोर पर कहा जा सकता है कि भारती जंता पार्टी को बड़ा जोर का जटका लगातार अब उत्ता प्रदेश में भी लगता जा रहा है। जोर का जटका दिया जिसमें रास्टी लोगदल के नेता उनके आवास पर पार्टी जौइनिंग करने पहुंचे जिसके चलते पूर्विदायक अश्पाक अली खान का पार्टी जोइनिंग करने पर हजबान ने सोल पेना वह चांदीका मुगुट पहना कर जोरदार स्वाग से अपील कर कहा कि सभी लोग रास्टी लोगदल पार्टे के पित्याश्टी को वोट दे कर काम्याब बनाएं देखिए उनकी दावेदारियां आज तक एक बार वो धोका और च्छनिक छदम में बातें करके उन्होंने चुनाव जीता है 2014 में आदनिये मोदी जी आज के परधान मंतरी तर्शीफ लाए वो आए उन्होंने बड़े खुआप दिखाए ना पंदरहजार नोकरियां उनके लिए पंदरह लाक रुपे ना दो करोन नोकरियां ना गरीबों के लिए ना काला धन कुछ नहीं वो कर पाए उनके जूट में अब हिंदोस्तान आने वारा नहीं ये बात सच है कियी अनुने हलचल पहला रहा किया वो अब थबने वाली है जहां तक किसान की बात है किसान के साथ आजादी से पहले तक भी किसान के साथ जल्म इतना नहीं हुगा जो राजा बैठा उऊंने किसान की सुनी लेकि आज कीedar किसान की नहीं सुन रहे हैं वो और बाते करेंगे मन की बात करेंगे लगिन शहीद होते किसानों की बात नहीं करेंगे इसकी सजा हिंदुस्तान की अवामों उने यकीन देगी और वो कानून की बात करेंगे जो तीन कानून है, वो तीन कानून सरकार ने खुदने थो पर है, सरकार उडियों की मौताज हैं, इसलिए पारियों के सिकंजे में सरकार है, वो आम जंता की सरकार नहीं जबके चुनी हुई सरकार परजात अंतर में राजा एक घर में राजा पैदा नहीं होता है लेकि उन्होंने ये परंपरा डाल दी है हंदोस्तान को दो आदमी बेच रहे हैं दो आदमी खरीद रहे हैं प्यापारियों के दबाओं में हैं जो बड़े उद्योग पती त मेरे कारकरता नहीं मेरे साथ मेरे नेता मॉझूद है हरजबान सिंह साहब हमारे दल में हैं हमारे दल के नेता है वरिष्ट है और आदरीमनुझ चौधरी जी हमारे जिले के अग्षा हो तमाव यहां पर अद्बिस फद्दन vaccinated सिंह साभ बाओं जी बड़े परमुकश यहा किसानों का गरीबों का अकलियतों की हिमायत करने वाले निता आदर्णी जैन्चोधरी जी हैं उनके नक्षे गदम पर चलेंगे और आवाम को यकिन दिलाते हैं कि आने वाले वक्त में यह अत्याचारी दमनकारी जो सरकार है इसको हम सब मिलकर हटाएंगे और एक खुशाल भ पर पाइटी नेतरों तो तो ते करेगा और गडबंदन खुशूरत रहें तो वह खुद उनका सफाय की तरफ है वह अपनी बात दूसरों पर लाद रहे हम यह कहें कि सफाया उनका होगा नहीं बलके उनका हो गया है उसके बारे में आप अंदाजा लगा सकते हैं जिनके घ हैं और एक बड़ी शक्सियत में राष्टे लोगदल का दामन थामा हैं उनके पिता जी मेरे साथ खड़े हैं उन्होंने कितने पच्छी साल उनके घर से पर मुखी रही है यह खुद बड़े नेता हैं तो आप इसका अंदाजा लगाई है क्या राश्टे लोगदल जैन च पारले जी के बिस्कुट पर लिखे का पांच रुपए का होगा और किसान की यहालत होगी अपना क्यों भी नहीं पेच पाएगा बियार से आके धान रामपुर में भीकेगा गन्ने का पेमेंट नहीं होगा गन्ने का दाम नहीं बढ़ेगा यूरिया खात के ग्राम दूने होंगे और पांच किलो कटोती होगी है डाई मेंगी होगी मंडिया उजड़ जाएंगी वियापारियों के हाथ में सब बंडारन चला जाएगा किसान को बर्बात करने पे तो ले हैं आपके पार्टी किस मुद्गों पर चना हो लेगा देखिए सिर्फ साफ सुत्रा भारत किरसी प्रश्दान देश है बलके ही कहा जाता है गणित के मताबिक के हिंदोस्तान सतर फीसादी खेती करता है मैं यह कहता हूं सौव फीसादी लोग किसान पेश्चे से चुड़े है कोई डारेक्ट को इंडारेक्ट जहां तक मुद्गों की बात है यह किसानों की अकलियत की कामगारों की मजदूरों की पार्टी है इसमें सबसे पहले किसान का हिद्सा देंगे अकलियत को सम्मान देंगे कामगारों को काम देंगे मजदूरों का सम्मान करेंगे यह हमारे बतने हैं शिक्षा नीती और जहां तक अभी में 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 आया है जो हमारा संकल पत्र है उसमें आधरी मनुझी से आप बात करेंगे तो बताएंगे कि तीन सो यूनिट आने वाले वक्त में हम फ्री में देंगे यूपी में विडंबना साड़े साथ रुपे यूनिट बिजली होगी बीजबी की सरकार होगी हर्याने में बीजबी की सरकार है वहाँ पर साड़े तीन रुपे यूनिट बिजली होगी हिमाचार में सवा तीन र किस तरीके करना चाहेंगे जनता से जो आपके कारे करता है उनको क्या मैसिज देना चाहेंगे मैसिज यह मैसिज तो सब जानते हैं कि बीजेपी जो है दोकेवाज पार्टी है और किसानों की विरोधी है कि 2014 में मौधी जी शौनाव लड़े थे जब सा पहला तो उनोह न हुना ने किसान की आंदनी खुकरंगे लगिन जो नहीं ना कहा वो स सुना किसी ने नहीं उनना खागाता ऑड़ू एदुगilling कंपरीगिए थे जब सहूं कि तो कि सपागी गवटमेंट जब ती तो किसान का जो अब जब से बीजेपी की गवर्मेंट आई और दो हजार बाई इस नजदी काई ये तो गेहूं बारे चौदे सो रुपे हो गया धान आट सो नो रुपे हो गया तो दुगनी कम होगी नांतनी किस तरीकी की तैयारियां है चौनाव लड़ेंगा पूरी तागस्ता बीपक्ष लगतार हर पार्टी पर सवाल खड़े करना है यह सवाल बीजेपी जोटी बोलती है सच कभ बोली है जनता से तो यही मांगे गड़फंदन को बोट करेंगी जनता दो सब जानती है